बिजली नियंत्रण कक्ष के पास कचरे के ढेर को शॉर्ट सर्किट से लगी आग ने रौद्र रूप धारण कर पूरे कंपनी को अपनी चपेट में ले लिया। इस भीषण आग में करोड़ों रुपए की सामग्री जलकर खाक हो गई है। यह घटना बुट्टीबोरी औद्योगिक क्षेत्र के पुलिस स्टेशन अंतर्गत एक मार्च को बुट्टीबोरी के Snehal pharma and surgical private limited में सुबह 10 बजे के करीब घटी। गनीमत से इस भीषण आग में कोई जीवित हानि नहीं हुई है। जानकारी के मुताबिक बुट्टीबोरी औद्योगिक क्षेत्र के सुधीर देवगांवकर nagpur निवासी इस व्यवसायी की Snehal pharma and surgical private limited company में 10 वर्षों से दवाइयां बनाई जा रही है। इस कंपनी में विविध रोगों पर उपयोगी टैबलेट, मलम व सैनिटाइजर का उत्पादन किया जाता है। कंपनी में करीब 200 मजदूर काम करते हैं। हादसे के दौरान कंपनी में 150 महिला और पुरुष मजदूर उपस्थित थे। सोमवार को सुबह 10 बजे कंपनी के बिजली नियंत्रण कक्ष के पास कचरे के ढेर में आग लग गई और देखते ही देखते आग तेजी से फैल गई। आग लगते ही कंपनी के मजदूर इधर-उधर भागने लगे और अपनी जान बचाई। घटना की जानकारी मिलते ही एमआईडीसी पुलिस घटनास्थल पर पहुंचे और दमकल विभाग को भी जानकारी दी गई और हिंगना एमआईडीसी के दमकल विभाग की एक, nagpur सुधार प्रन्यास की 3, इंडोरमा कंपनी की 1, nagpur हवाई दल की 1, वाड़ी नगर परिषद की 1 और बुट्टीबोरी दमकल विभाग की 2 ऐसे 9 वाहनों की आग बुझाने में मदद ली गई। करीब 4 घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। पुलिस उप विभागीय अधिकारी राजेंद्र चौहान के मार्गदर्शन में इस घटना की सुरक्षा के लिए एमआईडीसी पुलिस साथ ही बुट्टीबोरी पुलिस तैनात थी। INBCN NEWS के लिए बुट्टीबोरी से संदीप बलवीर की रिपोर्ट।